नवस्कार आप देख रहे हैं डिजियाना नियूज मैदी पक्रजा का आपका स्वागत करता हूँ आए रुख करते हैं आज दिन बर की खास ख़बरों की तरह विदी महाविद्याले की मानेता रद करने की बात के सामने आते ही आज चात्रों ने इसका विरूत किया चात्रों का औरुप है कि महाविद्याले एवं विदी महाविद्याले की आपसी अन्बन के चलते विदी महाविद्याले की मानेता रद की जा रही है जो कि पूंडा गलत है। इससे चात्रों के भविष्ट के साथ खिलवाण ही माना जाएगा। जो चात्र चात्राइब विधी महाविद्याले में पड़ाई कर रहे हैं उनका भविष्य को अंद्कार में हो जाएगा। इसी बात को लेकर राज छात्र संगटन ने चात्रों के साथ मिलकर ग्यापन दिया मांग की गई है कि जिस तरह से विदी महाविद्याले की मानेता रद्द करने का फैसला लिया गया है उससे पर दहे चात्र चात्राओं के भविष्य के बारे में पुना विचार किया जाए जिसकी गवरान चैक्रों की संग्षा में जो करने के इस प्षात्रों में प्रविष देनी के लिए आविद्द जबा किये हैं लेकि अभी हाली में प्रविद्याला का उसकी संकार द्वारा मान कर रद्द करती नहीं इसी मान को लेकर कि जो मानता रद्द की गई उस मानता को भाल गिया जाए और विद्दी माविद्याला को बुना चलाया जाए लेकिन माविद्याला और PCI की आप सी खीस्तान का घुना जो चाक्रों को बगतना पड़ता है इसी इसी दिमत पूरे गुना चलाया में एक विद्दी माविद्याला है जहां से जूर दराज से चात को भी डिग्री लेने के लिए लेकिन अगर इसको भी बंद कर दिया जाएगा तो बहुत सारे से चात जो लोग के एक्छों है वो अपनी पड़ाई से बंचेत हो जाए उनका प्रिवेश निष्चित किया जाना चाहिए और अगर एसी स्थे में इस मान को नहीं माना गया अगर जिदी माविद्याला उसकी मानता को भान नहीं किया गया तो चात लोग रांदुन के लिए बात दोंगे और आदूरान आगे चने की फसल को बेचने के बाद भी किसानों के हाथ खाली जिले की किसान अपनी फसल बिकने के बाद भी पैसों के लिए दर दर की ठोकरे का रहे हैं आज जैसे ही कुछ किसान उपायुक्त सहकारिता कारेले पहुंचे जहां उन्होंने अपनी परेशानी बताई एक किसान का रूप है कि गलती से उसके खादे का नमर गलत चड़ गया था जिसके बाद अधिकारी उन्हें उसे एक अप्लिकिशन दे कर जाने को बोला जिसके बाद उसकी परेशानी हलो जानी थी लेकिन किसान कारोप है कि अभी तक उसको फसल को बेचे हुए कई दिन हो गए हैं लेकिन उसको पैसा नहीं मिला अगर पैसा नहीं मिला तो उसने जो टेक्टर लिया है वापस ले लिया जाएगा वहीं एक किसान ने बताया कि फसल तुलाई की बाद भी कंप्टर में उसकी फसल नहीं चड़ी कि चलते पैसा नहीं मिल पा रहा सरकार अतनी यूजनाय तो चला रही है लेकिन उसका फाइदा किसानों को नहीं मिल पा रहा ये समझ में नहीं आता गलती किसकी है किसानों की जो कमपड़े लिखे हैं या फिर अधिकारियों की जो अपने कारों में लापरवाई करते हैं या फिर कोछ और किसाधियो अधिसे बंभ खॅक्राफशन दो कि अभी मिला तो अब दो तारी टे अफ्ट लबाए तो सोसाठी में आज तक उनर रसीद भी में नहीं है चड़ाई चणा और इस अब दिखते आज तक रशीद नहीं चड़े अमरे कंपूटर पर नरासीद मिली अब तो आपका भी पेसा नहीं मिला नहीं मिला कुछ कितना क् भी आपने ने चावाली कुंदल चारा डाला है तो पाइजे नहीं आ रहा है क्यों नहीं आ रहा है उपना काते में एक जीर हो जादा है एनने के एफिकेसन दे तो सरी हो जाएगा, न कोई बैलने इनको दे दिया मेली, अब यहने बोलां थाक पुछाने जहना जए आज पनरह दिन हो बहुते हैं अब कल में टेक ट्रकीट जाएगा, पाईसदाल पाइसे का मिल रहा है वे खितना पाईसा जाएगा, पाईसर आजा मोल थी लोग को सखेर बूंपर दोंपर में जाता हूं जोग जोग जाता हूं जोगा हम उस 22 की पास भी गया में आया जाही मोर्य वहां से द्भ पशेर ऑना के लाकर दिकी लॉया प्हरती ब्लांटर गुट मंजाने से इनके पास कोणंग चैज आकम पतृप यहां पर आ चुका हूं। और मैं इतना परेसान हूं। अगर जो मुझे पैसे आज की स्थिधिन पेदा नहीं करते तो मैं आप मत्यकरने की तजियान। न्यूजा के पास भी गया, विलायक जी के पास भी गया। मेरी कोई सुनवाई नहीं करता रहा तो आप किते लोग परेशान हो इस चीछ से अपको पेसे की सकती जरूरत है सकती जनुरत है मनें जहω अगवाया का बटियदार को जैना ह pokemon के पैसे जैना है और और चाज बिचकेश की दोमारा से तेयारी करना, बच्छों का एेड़ी संद करना है कदम उटाइएएए empez можно by collected मोग आया क Tammyane का कदम क्टलेक्टर साफ के सामने अग्लेकर साथ तो मुलगात किया आपने? नहीं किया रखा है आप अभी जा रहे हम देनी सर्थ दो एक कुन से मेनिम डाला था? छोथे मेनिम डाला था सत्ता इस चार में क्या डाला था? चाना तो इसमें ज्यादा पैसे नहीं आएंगे? यह बता रहा हम अभी बता रहा है तो यह आपके गाउं में है क्या उसक? आरओन में करवाया जी क्यूश्च अरओन में इसमें कितना लवा कितना बैसा लेना आपको इन से? जिसके बाद पुलिस ने दो लोगों के खिलाब मामला दर्जकर विवेश्च नामे लिया है सुत्रों के मताविक दोनों युवक इन दोर में पढ़ते हैं और किसी बात को लेकर दोनों में विवाद हो गया विवाद इतना गहरा रहा कि एक पक्ष दूसरे पक्ष को मारने के लिए गाड़ी भर के लड़के भी ले आया इसके बाद लोगों ने पकड़ कर थाने पहुंचाया जहां पर दोनों युवकों के खिलाब मामला दर्ज कर लिया गया है मामला कुछ नहीं साम बच्चम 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 सब्सक्राइब कर लिये मेरा गया जाता सब्सक्राइब करने के लिए वे यूप मानने के लिए को यूप बच्चम बच्च को बंदूक बिले करें हमाई ये बच्चे नहीं पॉल लगाया, चाचा मुझे बहुत से लोगों ना महा रहा बहुत जंदी आया और तो जब तक हमाई जब तक बुलो रहे लें तो बाग गए बच्चे को कहा लगी बच्चों के मुझ में लग गई, सर में लग गई, हाथ माथ में भी लगई, बहुत सी जख लगई बच्चे को अधिमिश करने जा रहे हूं कितने लोग थे हैं वो कम से खम चेह साथ लोग आयए थे, बच्चे को अकीले को बुलाया है, वहरे चौराज बहुत लाज़ा, हम तो दुकान बच्टाए हैं हम तो दुकान बच्टा, हम तो दुकन दारा अग्मी है, उनके साथ पढ़ने वाले हैं उनके साथ में कोई खिलाज मनास्की थे उनके बच्चे, वाज़ बंदूग बंदूग बिया के आए थे बोच्टाए हैं, वो गुना से बुना आए थे, मानने के लिए, मेरा नाम गारिस राट हो रहे है, लिटिन राट हो मेरा बच्टी जाए, मैं दुकान से बाक्ता हु मोबाइल एक लड़के का जो मोबाइल भूड़िया था, उसको लेकरके इनका बात विबाद हुआ था, इन दौर मी बात विबाद हुआ था, यहां पर कंप्रुमाइज के लिए दोनों आपास में बोरा मंचे चोराय पर एकट्टा हुए थे, वो कंप्रुमाइज की दोरा अधरन पंजीवद कर विविशना में लिए था, इम्धangen की दाए था उसके दादे के यहां खाना खाने के लिए बेज दिया था करें ने मुबाइल भूल पर बताया भाई है अब से करीब एक जिव गंड पहले की बात है बारो कालोनी में एक महला नहीं हांसी लगा कर आगवता कर दिया पुलिस मौकिव पर जाज के लिए गई हुई है और एफसल प्रवारी भी महाँ पर पहुच रहा है बुड़ेवाला जी छेतर में एक महला ने पैट्रोल डाल कर खुद को आग लगा ली जिसे गंबीर आलत में अस्पताल ले जाया गया थान अप्रवारी विवेक अस्थाना के अनुसार बुड़ेवाला जी पर रहने वाली महिला ने पती से जगड़ा हो जाने पर उसकी गाड़ी से पैट्रोल निकाला और खुद के उपर छिड़क कर आग लगा ली महिला के आलातभी संतोज जनक बताई जा रही है आज सुबहे की गटना है पुड़ेवाला जी पर एक महला रहती है इसने अपने माईके में रह रह रही जी और इसने लग मेरिश करी थी करी 30 सपहला है तो आज अपने पती से इसका कुछ बाद विबाद हुआ है उसको लेकर के असने बोटर साइकल से पैट्रोल निकाल के अपने उपर डाल के आग लगा दिगा अभी बरतमान में वो प्राइबेट जिक्रसाले में इलाज आज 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 अचानक तेज हवाओं के साथ बुन्दबादी हुई जिससे मौसम सोहाना हो गया दो पर तक जिस तरह से शेहर अंगारों की तरह तप रहाता अचानक दो पर वाद तेज हवाओं में मौसम में परिवर्तन आ गया कुछ जगों पर हल्गी एवं कुछ जगों पर तेज वारिज के समाचार भी है उन सबी सिक्षकों की इस समय बहुत बुरी इस्तिति है जो बियलों के पत पर पदस्त हैं एक तरफ तो उन्हें निवराचन का काम सौंप दिये गया है वहीं दूसरी तरफ स्कूल भी शुरू हो गये है इसके साथ ही ये आदेश भी निकाला गया है कि जो भी सिक्षक स्कूल में समय पर नहीं पाया गया तो उसके खिलाब कड़ी कारवाई भी की जाएगी इसी के चलते है आज HDM को सभी लोग ग्यापन दिने पहुंचे गुना विदान सवा से और हमारे साथ ही जो है ना गुना विदान सवा और वमौरी विदान सवा के भी ये अलू साथ ही हैं हम लोग निर्वाचन का काम पूरी मेहनत के साथ कर रहे हैं लेकिन हमारे संग एक समश्या आ रही है कि हमारे स्कूल भी खुल चुकी हैं तो हम एक बैक्ती एक काम कर सकता है या तो निर्वाचन का करेगा या सिक्षविवाग का तो हम निर्वाचन का काम जब अर्जेंट है तो इस आवशक कार निर्वाचन के कार को हम पूंड़ता निस्ठा के साथ पूंड़ कर रहे हैं गाउं में सर्विक कर रहे हैं लेकिन हमा हमारे शिक्षे भाग के अधिकारी और अन्य जो हमारे जो विवस्था में बे लोग हमारा निरिक्षण कर रहा है और भापे हम जब गाहों में सर्वे कर रहा होते हैं तो इसकूल पर मिलना असंबा भी है तो हम गाहों में अपना काम कर रहा है बे लोग हमें अनुपस्द बत कर रहे हैं यह हमारी समस्चा है कि एक बैक्ती एक ही काम कर सकता है हम डवल रॉल तो कर नहीं सकते हैं को यह मालूम नहीं है कि आप यह उसका काम कर रहे हैं हमारे अधिकारियों को पता है लेकिन जान बूच के निरिक्चन कर रहा है मेरे स्कूल में एक सी एसी गया है और उसक पर लिकार रेश्टर पर यह वैक्ति चला गया है दूपेंट आलीस पर इसी हमारी सभी साथियों की यह समस्या है कितने लावा कितने लोग उसाथ होगा जैसे अब जो तो सभी परिसान है पूरे एक भी बीलो ऐसा नहीं है जिसके वह समस्या एक बो भी काम करना यह भी काम कर लिकिम कुर्स को और गी यह समय है किसा है वीससर तारी तक जे हमें करके देना अंहीय का रधार टो जी अतिम म्हित्पू्ण कर कु में अपने श्राव कर ना करना चाहते है नरदार अट कर नानीन remote यह उनसे निविदन करना आधिगारी कोन है अभी निर्वाचन के सब्सक्राइब और जिले में गटी एक विकास खंडे वहां के SDM ओदेने एक आधे मतलब किया है कि उसका जब तक भी निर्वाचन का कार पूंड ही हो जाता तब तक सेक्षिन कार से वहां के बीया लों को मुक्त कि रखाए कि बू निर्वाचन का कार सुतुंतर रूप से कर सके अच्छा एक बीया लोगा नहीं इसकुल में जाए चलते एवं सरपंच एवं सच्चिप की मनमानी के चलते रतनागरी सित्प्रात्मिक विद्याले बनने के डेड़ वर्स बाद भी बंद है शिक्षकों का आरोप है कि सरपंच एवं सच्चिप ने जिला कलेक्टर एवं सीयों के निर्दशन का पालन करते हुए वं उनकी करने को तैयार नहीं है तो आप देख सकते हैं सर यहां पर जो गाउं का पंचाइद भवन है उसको इस्पेशल सुभी दाएं दी गई है इसमें बढ़िया टाइल्स फर्स बगेरा सब कुछ लगाया गया है लेकिन बच्चे जो पढ़ते हैं स्कूल में फिप्त किलास से एट किलास तक वो भवन एकदम घटिया निर्मान किया गया है और पंचाइद भवन को एक इस्पेशल तौर पर बनाएं गया और आप सरपन्स आपका कक्ष भी देख सकते हैं लेकिन स्कूल के अंदर कुछ भी नहीं लगाएं स्कूल के अंदर जो लगाएं गटिया प्लेट है और उनकी फर्स भी बैठक लेने लगा है आप को अने बाबा क्या ना मैं आपका देव की नंदनी आगा देव की नंदनी आगा ना मैं तो आपके अक्ष्म में में मेंबर हो आप वहाँ बच चाते हैं कि अधियान बोजन की अधियान बोजन की अधियान आख झाले बगेरा तो बनाई नहीं बनाएं पानी की भी नहीं है उसका में बोला था कि इसकी बिल्डिंग के साथ में पानी का मतला बूर रहता है तो पानी इसमें कहीं नहीं भी नहीं हो रहा है बोर भी नहीं लगाया है जी आपका शुम नाम रगवीर सूर्बंच अच्छा यह स्कूल है इसमें क्या समस्या है सबस्तिक्र और सबस्क्राइब सुधा ने बोला था क्या नाम है अच्छा मीन जी आदव कि अच्छा मीना जी में आधान है तो आप हमारी थोड़े साइन कर दो और मैं इसको 10-15 दिन में इसको सभी करवा जूंगा पूरा ग्राउंड उन्होंने उसमें कहा कि आप इसको हम इसके ग्राउंड को और इसमें टॉइलेट भी बनवा देंगे पानी की सुविदा कर देंगे आप एक आद महीने बाद इसको तो टॉइलेट की विवस्ता है बड़ी बच्ची है अब उनके लिए टॉइलेट तो आवज सको है बिल्कुल और पानी इसमें नहीं है पानी की विवस्ता नहीं है और इसका जो मैदान है इसका बाहर का वो पूरा उगड़ खावड़ पड़ा हुआ है यह समस्या है तो य नया निर्मान में आपको पता है कितनी राशी से बनाया गया तो नहीं जानका है काफी साथ आठ साल पुरानी बिल्डिंग बन रही है मतलब अभी तक अपन लोगों को हैंड़ोवर नहीं किया है तो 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 बिल्डिंग में तरारे चल गई सफाई हो जाएंगे तो मागी हम काम करवा लेंगे तो वह भी नहीं करवाया हुआ इसकूल यह उपर पलस्तर भी नहीं किया है अगर देख सकते हैं आप जो आट भी क्लास तक स्कूल लगता है उसमें ना तो अंदर पलस्तर किया गया है और फर्च भी उकड़ने लगा है अभी तो इसकूल चालो भी नहीं हुए है पलस्तर टो आट प्रोड़ने लग्वाओे तो आट रहा है प्रच पलस्तर बाट टो आट प्रोड़ने पलस्तर इसकृ़ने लगाने लगता है कि मैंने गर्मियों में इसमें अपने ताले लगा दिये थे ओपिस में और इसमें बरामदा में तो पिछली वारवी हमने एक दो महीने पहले भी लगाए तो समय भी ताले बगरा तोड़ दिये गए थे और अभी हम लोग अभी इसकुल खुले हैं तो अभी आए है तो अभी ताला तोड़ा हुआ है और यह अंदर अक्षा है जे ओपिस रूम है अच्छों काड्रेल है तो इसमें गाम बाले आकर करके और अपनी गईया वगेरा नंदर गुशा जाते हैं अच्छा है अब कर दोबर पड़ा हुआ हुआ है अब निकल गया है सारा परस निक आपका सुमनाम साब सुरेंद कुमार तो कैसा क्या हुआ था रटना प्रतनागरी से हमारे सायोगी जलम किरार की रिपोर्ट हारोन में आजित हुआ ब्रामण सामाज द्वारा प्रतिवाशाली चातर चातराओं को संबान सामारू जिसमें मुक्यतिती रादोगर विदायक जेवरदन सिंग एवं अनुविवाग या दिकारी अर्विंद बाजपाई शामिल हुए साती यहां बड़ी संक्या में ब्रामण सामाज के विप्रबंदू भी फस्तित रहे सभी प्रतिवाशाली चातर चातराओं को मेडल भी दी गए एवं उजबल वविश्य की कामना की गई साती छित्री विदाग जेवरदन सिंग ने कहा कि चातर चातराओं को एक लक्ष बना कर उसे प्राप्त करने के लिए तैयार रहना चाहिए क्योंकि लक्ष के बगएर जीवन अंधूरा सा है कास बात यह रही के ब्राह्मन समाज के दौरा साभी समाज के चातर चातराओं को संबान किया गया और मैं इसलिए चातराओं चाहिए तो पहले रागों बढ़ाया है इसलिए कि आज मैं भी मुझे पता नहीं कि छंपा लेंच के ऐसा होता है लेकर आमी मैं हूँ बर्तमान है चलिए हारों से हमारे सही होगी चंद्रिस रगोंसी की रिपोर्ट विगद दिनों बीना गंज में हुए सो में पालिवाल अपरहन के दो आरुपियों को पकड़ने में पुलिस ने सफलता प्राप्त की है आरुपियों के पास से फिरोती के रुप में दी गई रकम की लगवग वरामद हो चुकी है पुलिस सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार विगद दिवस बीना गंज के सौमे पालिवाल के अपरहन के मामले में पुलिस ने दो आरुपियों को पकड़ कर सफलता आसिल की है साथी फिरोती के रुप में दी गई रकम से लगवग 6 लाख रुपए भी बरामद कर ली है पुलिस सूत्रों ने बताया के सूर्जिय सिंग राजपूत और सेवम राजपूत दोनों निवासी बीना गंज के हैं वक्त दोनों ही आरुपियों ने वारदात को अंजाम दिया था दुर्गावानी प्रकंड रादोगड की बेहनों ने स्थानी सरस्वति शिशुमंदिल लालापुरा में एक कारिक्रम आयुजित कर विरांगना लक्षमिभाई का बलिदान दिवसमन आया कारिक्रम में मुख्यतिती के रूप में दुर्गावानी के पालक अधिकारी विश्विन्दू परिशत के जिला देक्षिश श्यामोजा ने चित्रपल बाल लयारपन कर नमन किया एवं कारिक्रम का संचालन नगर सहियोंजी का मोनिका राजपूतन किया वहीं प्रिति केवट ने राणी रश्मभाई के जीवन के बारे में परिशे दिया कारिक्रम मुफस्तित सहियोंजी का मिनाक्षी शर्मा, मन्जु केवट, पूजा परिहार, याशिजा, निकित अधाकर, जोति केवट, राधा प्रिजापती, रुक्मनी प्रिजापती योगा सब खेल को आविशब होता है, वहाँ पर रहनों को टाइबर चगाना करवाणी कि खाई, पराधे से खाया था, पराधे दन चगाना, रसी थे, रसी वानता, वहाँ पन चड़ना, नीश्यों तरना, मतलब आप आप जैसे लो प्रेले की जाती है, वहाँ प्रेले की आपना कि जाती हरकां आप ओसी न चाली है, वा debates को हमे सोब्राध जिक चाहिना है, वहाँ पराध कर चुछ, नहीं हुश्यों को सिह शेया चाहिए, वहात वहाँ पराध सक चाहिए, वहाँ द माथ उनकुच आज को कह सान्य चाहिए, तर जम आप सब सिखाया है, अर का इस आज बस इतना ही कल नई खबरों के साथ हम फिर आजर होंगे तब तक के लिए नमस्कार और दो खबरों के साथ हम फिर आजर होंगे बस्कार झाल झाल